कोडर्मा के सदगावा प्रखंड के जोगा बागी इस्थित धेलवा बाबा के पास गेहूं के खेत में 11,000 वोल्ट का बिजली का तार गिर जाने के चलते शौट सरकित से आग लग गई और गेहूं की फसल जलकर राख हो गई वहीं पीडित किसान ने सरकार से मुआवजे की गुहार लगाई है कोडर्मा जिले के सदगावा प्रखंड के अंतरगर मर्चोई पंचायत के जोगा बागी इस्थित धेलवा बाबा के पास गेहूं के खेत में 11,000 बोल्ट का बिजली कातार गेर जाने की चलते शौट सरकिट से आग लग गई और गेहूं की फसल जलकर राख हो गई बताया जा रहा है कि लगबग इस अगजनी में किसान को लगबग 25,000 रुपे का नुकसान हुआ वहीं ग्याओं की फसल जलती दे ग्रामिलों ने आग बुजाने के प्रयाश शुरू कर दिये कड़ी मसकत के बाद आग पर काबू पाया गया वहीं पेड़ित किसान ने सरकार से मुआपजी की गुहार लगाई है रात दरपन न्यूज के लिए कॉर्डर मासे कोशल पाया डिक रिपोर्ट